आदरणीय बड़े भाई चंद्रशेखर आज़ाद रावण के बाद अगर कोई है जो बहुजनों को न्याय दिला सकते हैं, वो गोल्डन दास नया नया उत्थान लिए थे, लेकिन मनुवादियों को पेट में दर्द होने लगा, इसीलिए गोल्डन दास के ऊपर मुकदमा करके उन्हें जेल में डाल दिया।
हम्म। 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 हम्म।
गोल्डन दास कोई उग्र भाषण नहीं दिए हैं।
हाँ।
अगर सच कहना बगावत है तो हम सब बागी हैं, अगर सच कहना जुर्म है तो यह जुर्म मैं करता रहूंगा।
अच्छा।
चाहता हूं भीम आर्मी आजाद समाज पार्टी उसका संज्ञान में मामला लिया है और जो जो भी गलत काम किया है उसको भी ईंट का जवाब पत्थर से देना।
हम्म। हाँ। हम्म।
शेर जब घायल हो जाता है तब पागल हो जाता है।
अच्छा।
और शेर अभी तुम लोग मनुवादी विचारधारा के लोगों ने जो हमारा गोल्डन को पकड़ करके मजबूर कर करके उसको डरा करके धमका करके उसे गछवाया गया है, तो उसको जबरदस्ती गछवाया गया है।
हाँ। दोस्तों, भीम आर्मी चीफ आजाद समाज पार्टी के राष्ट्रीय अध्यक्ष चंद्रशेखर आज़ाद के एक आह्वान के बाद पूरे देश भर के जितने सारे अंबेडकरवादी हैं चंद्रशेखर आज़ाद को हाथों को मजबूत करने के लिए दिल्ली पहुंचे हुए थे और चंद्रशेखर आज़ाद का प्रोग्राम सफल होने के बाद सभी लोग जो है अंबेडकर भवन में ठहरे हुए हैं। कुछ अंबेडकरवादी लोग हैं, इनसे हम चंद्रशेखर आज़ाद के मुद्दे पर राय लेंगे। ये बताइए सर, जो चंद्रशेखर आज़ाद का 11 सितंबर को, अ, महारैली हुआ, सफल हुआ, आपको लगता है?
सफल कौची होगा, डबल सफल हुआ है, हल्का फल्का सफल नहीं हुआ है।
हाँ। अच्छा।
पूरे दिल्ली को हम लोग नीला कर दिए हैं। सबसे पहले तो आपका चैनल को क्रांतिकारी नमो बुद्धाय जय भीम नीला सलाम।
हम्म।
जो हम लोग आज यहाँ ग्यारह तारीख को दिल्ली में पावर दिखाए हैं, ये भारत में जितनी भी बड़ी बड़ी पार्टियां हैं, छोटी छोटी पार्टियां हैं, सभी में हड़कंप मच गया है, हड़कंप मच गया है।
हम्म। हाँ। अच्छा, तो, तो आपकी भी पार्टी तो छोटी ही है।
हमारा पार्टी तो इंटरनेशनल पार्टी बन गया है वर्ल्ड लेवल पर, टाइम मैगजीन ने छापा है, तो आप देख सकते हैं, ये पूरा वर्ल्ड देख रहा है, टाइम मैगजीन ने छापा है।
हम्म। अच्छा, तो आप, आप कह रहे हैं कि दिल्ली में हड़कंप मचाया हुआ, लेकिन एगो हॉल में आप लोग प्रोग्राम करते हैं।
देखिए, हॉल में प्रोग्राम किए, पहले प्लानिंग था रामलीला में मैं मैदान में मैंने प्रोग्राम करने का, तो हम लोग वहाँ सोच लिए कि रामलीला में मैंने करना है संविधान लीला, तो भारत की सरकार और सुप्रीम कोर्ट ये सभी लोग थर थर कांपने लगे कि जितना भी भारत का बहुजन आएगा, अंबेडकरवादी विचारधारा का आएगा, तो वास्तविक में संविधान लीला कर देगा यहाँ आकर के।
हम्म। हाँ। हाँ। अच्छा। हम्म, हम्म। अच्छा।
इसीलिए सरकार और सुप्रीम कोर्ट डर गया और परमिशन नहीं दिया।
अच्छा, नाम क्या हुआ ये बताइए।
मेरा नाम हुआ रंजीत कुमार चौधरी, आजाद समाज पार्टी कांशीराम बिहार प्रदेश सचिव संविधान रक्षक।
हम्म। तो आप बिहार से आए हैं, बिहार से गोल्डेन दास भी बिलोंग करते हैं, उन्हें जेल में डाल दिया गया है, उनकी गिरफ्तारी को कैसे आप देख रहे हैं?
उनकी जो गिरफ्तारी हुई है, ये बिहार राज्य के पार्टियां जो है ये सब षड्यंत्र रच करके उनको फंसाया गया है।
किनको?
गोल्डन दास को हमारा षड्यंत्र रच करके उसी का गुंडा आ करके गोली चलाया और वही ढेला चलाया।
षड्यंत्र अच्छा। हम्म। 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 हम्म।
और पुलिस वाला जो गुंडा है बिहार का,
हाँ।
ये अपना जो है गुंडागर्दी करने पर उतर आया पुलिस।
हम्म।
और गोल्डन दास जो बेचारा है गरीबों का मसीहा है, न्याय दिलाने वाले हैं।
हम्म।
अगर हमारे भारत में आदरणीय बड़े भाई चंद्रशेखर आजाद रावण के बाद अगर कोई है जो बहुजनों को न्याय दिला सकते हैं, वो गोल्डन दास नया नया उत्थान लिए थे, लेकिन मनुवादियों को पेट में दर्द होने लगा, इसीलिए गोल्डन दास के ऊपर मुकदमा करके उन्हें जेल में डाल दिया गया।
हम्म। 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 हम्म।
लेकिन भीम आर्मी आजाद समाज पार्टी संज्ञान में लिया है और सरकार को और पुलिस को जवाब देना पड़ेगा और एकाएकी करके सभी से हिसाब लिया जाएगा।
हम्म। तो आपका कहना है कि गोल्डन दास की कोई गलती नहीं थी?
गोल्डन दास के बिल्कुल नहीं गलती है। वहां हथ
पुलिस, पुलिस कह रही कि उग्र भाषण दिए और तोड़ फोड़ उनके समर्थक करने लगे, गोल्डन दास ही करवाए हैं सब।
गोल्डन दास कोई उग्र भाषण नहीं दिए हैं।
हाँ।
अगर सच कहना बगावत है तो हम सब बागी हैं, अगर सच कहना जुर्म है तो यह जुर्म मैं करता रहूंगा।
अच्छा। एक वीडियो भी वायरल हो रहा है जिसमें गोल्डन दास पुलिस को मूर्ख बोलते हुए नजर आ रहे हैं वहां के थाना अध्यक्ष को। तो आपको नहीं लगता है कि पुलिस से जो तू तड़क वाली में बात करते हैं गोल्डन दास, ये सही है कहीं से भी?
आप ही बताइए, मूर्ख को अगर मूर्ख नहीं कहेगा तो उसको चतुर कैसे कहेगा? वो सही सही धारा नहीं जानता है, वो घूस दे करके थाना में अध्यक्ष पद ग्रहण कर लिया है, वो उसको बढ़िया से पढ़ा नहीं है और गलत गलत दफा लगा करके हमारा गोल्डन को अंदर कर दिया।
हम्म। हाँ।
लेकिन मैं बता देना चाहता हूं, भीम आर्मी आजाद समाज पार्टी उसका संज्ञान में मामला लिया है और जो जो भी गलत काम किया है उसको भी ईंट का जवाब पत्थर से देना है।
हम्म। हाँ। हम्म। जिस गोल्डन दास की आप इतनी बड़ाई कर रहे हैं, गोल्डन दास ने कान पकड़कर माफी मांगा है और अपनी गलती को भी एक्सेप्ट किया है कि मेरे से गलती हुई है।
देखिए मैं बताता हूं, शेर जब घायल हो जाता है तब पागल हो जाता है।
हम्म। अच्छा।
और शेर अभी तुम लोग मनुवादी विचारधारा के लोगों ने जो हमारा गोल्डन को पकड़ करके मजबूर कर करके उसको डरा करके धमका करके उसे गछवाया गया है, तो उसको जबरदस्ती गछवाया गया है।
हाँ।
गोल्डन दास कोई गलत काम नहीं किया है, वो अपराधी नहीं है, वो न्याय दिलाने के लिए गया था।
हम्म।
अपराधी को तो अरेस्ट नहीं करता है, ये पुलिस का कायराना हरकत है बिहार राज्य का और पूरे भारत का यह स्थिति है।
हम्म।
इसीलिए पूरे भारत में जितनी भी पार्टियाँ हैं, मनुवादी की पार्टियाँ को दरकिनार करके बहुजनों की पार्टियाँ का सरकार बनाना है और आने वाला समय में आदरणीय बड़े भाई चंद्रशेखर आज़ाद रावण जी को प्रधानमंत्री बनाना है और पूर्ण रूपेण संविधान को लागू करवाना है और जितने भी हमारा बहुजन है भारत में सभी को हुक्मरान बनाना है। जब तक उसका स्थिति सुधर नहीं जाता है तब तक हम लोग संघर्ष जारी रखेंगे।
तो रिहाई के लिए क्या करेंगे गोल्डन दास?
रिहाई के लिए अभी तो देखिए दिल्ली में हम लोग आए हुए हैं और दिल्ली में जो है भीम आर्मी आज़ाद समाज पार्टी से भारत सरकार और सुप्रीम कोर्ट तो एकदम थरथरा करके ये बाइकआउट कर लिया, डर गया, डर गया।
हम्म,
मैंने आदेश नहीं दिया कि आप यहाँ प्रोग्राम कीजिए, वो इतना डर गया क्योंकि वो जानता है कि ये लोग आएँगे तो बिल्कुल में संविधान लीला कर देंगे।
हाँ, हम्म, और संविधान लीला हो भी गई।
और संविधान लीला वहाँ जा कर के नहीं किए, लेकिन यहाँ इंदिरा गांधी स्टेडियम में तो हम लोग ई कोहराम मचा दिए कि मैंने इतना आदमी कम से कम पाँच लाख एंड एबव आदमी था, पाँच लाख एंड एबव आदमी था।
हाँ। तो दोस्तों आपको बता दूँ कि रैली जो है चंद्रशेखर आज़ाद की सफल होने के बाद देखिए सभी लोग का कहना है कि चंद्रशेखर आज़ाद के बाद अगर किसी व्यक्ति का अगर नाम आता है न्याय दिलाने के मामले में तो उस शख्स का नाम है गोल्डन दास। और गोल्डन दास ने जिस तरीके से काम के दम पर पूरे देश भर में जो अपना क्रेज बनाया है, कहीं ना कहीं उसका असर दिख रहा है। एक और साथी हैं, क्या नाम है सर आपका?
अनीश कुमार मेरा नाम।
कहाँ से हैं आप?
बिहार नालंदा जिला से और अभी पूर्व जिला अध्यक्ष और पद हमें मिला था भीम आर्मी प्रदेश सचिव, लेकिन अपने प्रदेश अध्यक्ष को एक्सेप्ट नहीं किए, लेकिन हम एक सच्चा सिपाही बन करके भीम आर्मी में काम करूँगा, करता रहूँगा।
सर गोल्डन दास की गिरफ्तारी को आप किस रूप में देख रहे हैं?
सबसे पहले आपको चैनल को और आप सभी साथियों को जय भीम। गोल्डन दास एक वो शख्स है जो जिसे आका जाता है। गोल्डन दास वो शिकारी है और शिकारी को भी शिकार करने जानता है वो वो गोल्डन दास है, जिसको बोलते हैं जगुआर।
हम्म। हम्म।
जगुआर ही एक ऐसा शिकारी है, वो शिकारी को शिकार करने वाला है।
हम्म।
तो गोल्डन दास वो शख्स है, वो जगुआर है वो।
हम्म। हम्म। हम्म।
वो एक शिकारी करता है प्रशासन, एक अपराधी को, और उस अपराधी को छोड़ देता है तो उसी प्रकार से शिकार करने के वो प्रशासन को शिकार करता है।
हम्म। हम्म।
और वो शिकार करना छोड़ा नहीं है, उसने प्रशासन उसको बंदी बना करके उसको रखा है।
हाँ। हम्म।
जिस दिन वो अपने वो कैद से निकलेगा ना, वो दुगना ताकत में वो फिर है, वो शिकार करेगा इस प्रशासन को।
हम्म। देखिए बहुत सारे लोग को देखा जाता है कि जब जेल में उनको यातनाएं दी जाती है, प्रताड़ना उनको झेलनी पड़ती है, तो जेल से बाहर निकलते हैं तो हम सुस्त पड़ जाते हैं कि कौन समाज के लिए लाठी खाएगा।
ऐसा नहीं है, हम भी जेल गए हुए हैं, क्या समाज के काम नहीं कर रहे हैं?
हम्म।
हम छः साल से काम कर रहे हैं। आज से पाँच साल पहले हम जेल में थे, जब जिला सचिव के पद पर थे तो जेल में थे, आज जिला अध्यक्ष बना है काम करते करते, तो कहाँ हमने सुस्त पर है?
हम्म। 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 हम्म।
ऐसा नहीं है।
हम्म।
तो वो खून है।
भरोसा है गोल्डन दास के ऊपर कि जेल से बाहर निकलेंगे तो और उससे तेज गति से काम करेंगे।
देखिए देखिए सबसे पहली बात है कि गोल्डन दास बाबा साहब के वंशज हैं और गोल्डन दास के कई ऐसी बातें हम सुने हैं और काम भी किए हैं साथ रह करके।
हम्म। हम्म।
शिकारी करने मतलब शिकार करने के भी हमको भी सिखाया कि किस तरह से शिकार किया जाता है।
हम्म।
शिकारी को मतलब शिकारी को किस तरह से शिकार किया जाता है वो सिखाए हमें।
हम्म। हम्म
और बिल्कुल अगर वो बाहर निकलते हैं तो बिल्कुल शिकार करेंगे, साथ मिल के शिकार करेंगे उस शिकारी को, बिल्कुल करेंगे।
हम्म। साथ मिलकर करिएगा। लेकिन गोल्डन दास को तो पुलिस अपराधी बतला रही है।
वो गलत मानसिकता का है। देखिए वो जो प्रशासन है ना, जो हंस रहा है ना, उसके तो चेहरा थूकने लायक भी नहीं है।
हम्म। हम्म। हम्म।
पारू थाना के जो थाना अध्यक्ष है, जिसे बोला था गोल्डन दास ने कि तुम तो मूर्ख हो, बिल्कुल सही बोला था।
हाँ। हम्म। हम्म।
अरे तुम्हारा जो चेहरे हो ना, तुम उसको पीट के जो हंस रहे हो ना, तुम्हारे चेहरे पर तुम थूकने लायक भी नहीं है। लेकिन इतनी तुम्हारी हाँ।
आप मूर्ख कह रहे हैं, पढ़ाई करके आए हैं, कंपटीशन क्रैक करके यहाँ पर आए हैं, दरोगा बने हुए हैं, आप मूर्ख कह रहे हैं।
धारा काहे नहीं जानते हो फिर? काहे नहीं लगाया धारा तुम? जब पढ़ के आया था तो काहे नहीं धारा लगाया था? वही तो सिखा रहा था गोल्डन दास तुमको, तो तुमको पेट में दर्द होने लगा कि एक चमार का लड़का, एक चमार का लड़का हमें धारा सिखा रहा है, हमें मूर्ख बना रहा है।
छूट गया होगा गलती से। हम्म। हम्म। हम्म।
गोल्डन दास अपने जैसा कई सारे ऐसे साथियों को बना रहा है वो। और एक दिन ये लोग जो पारू थाना को जो थाना अध्यक्ष है, जिसका शकल थूकने लायक नहीं है, वैसा वैसा को है ना शिकार करना रोज शिकारी होगा।
हम्म। हम्म। हम्म।
और ये लोग का शिकारी करेंगे और बढ़िया से करेंगे।
हम्म।
पारू थाना का और मुजफ्फरपुर का जिला का जो एसपी है और वहाँ का जो प्रशासन है, जो गुंडाई किया है और झूठ मूठ आरोप लगा करके जो गोल्डन दास को किया है, निकल जाए।
हम्म। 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 हम्म।
अगर गोल्डन दास निकल जाता है तो इसको शिकार बढ़िया से करेगा वो और सहयोग करेंगे साथ में, भीम आर्मी वाला सहयोग करेगा।
हम्म। तो गोल्डन।